इस चैनल के उपर मैं आपको बहुत ही इंपोर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं उनकी शॉट वीडियो प्रोवाइड करें ताकि एक्जाम में आपकी जो टॉपिक्स एक-एक मार्क्स के आते हैं वह कहीं पे भी छूटे नहीं तो आपका आज के जो टॉपिक है वह है Grand Slams Tennis Tournament 2021-2022 देखे टैनिस के पूरे दुनिया की अंदर इंपोर्टेन टूर्णमेंट होते हैं वह चार पार्ट में डिवाइड़ होते हैं और आपका विविल्डन जिसमें से विविल्डन सबसे पुरान है और विविल्डन जो है वह सबसे जैसे टैनिस Grand Slams आपके चार है और वह सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है फिर फ्रेंच ओपन होता है फिर विविल्डन ओपन होता है और फिर होता है चौता और आकरी यूएस ओपन है ना 1905 को त्रेल्या जो हमारा सीक्वंश उसके साथ शुरू कर रहा है सबसे पहले और उपन होता है तो पहला सबते पहला चया पेसी हें चैनवरी के महीने मिए में अपका टैनिस जाता है सरफेस यानि कि हार्ड कोर्ट पे कि सतह पर यह खेला जाते हैं तो अप याद रखें कि टैनिस टूर्णмент हमेशा हाड कोर्ट पर खेला जाता है काफी सतह ओती है वह काफी हाड होती है 2021 alma financing recommend form मैं सिंगल और विमेंस सिंगल ओर मैं सिंगल के जो विनर थे नावक जोकोविच रनार अप जो थे वह डैनियल मैडवेट करके नमेशा का जूँकि जापान से बिलॉंग करते हैं जंपर ब्ная लिंट эпर बैड बेडी विनर 2000 www.2021 क्योंकि देखो जैसे हमने बताया कि जैनवरी में ये मैच हो जाता है तो इसका मतलब 2022 जैनवरी का जो मैच है वो भी यहाँ पे पूरा हो चुका है मैं सिंगल विनर यहाँ पे रफाल नडाल है रनर अप जो है वो डैनियल मेडवेड है वोमें सिंगल जो है वो ऐषले बाटी ने रिटार्मेंट भी ले लिए कहते हैं इतनी कम उमर में इतना बड़ा प्लेयर जो की आस्ट्रेलियन ओपन जीता हो वो रे डे सकता है लेकिन गले के साथ नडल यहे आपके रफाल नडाल जो है इनके 21 टाइटल हुआ करते थे ठीच है ट्वन्ट 10 ग्रांट डालने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 जीतने के बाद जीत लिए जो कि अपना उनके उनके भात में वर्ल्ड रेकॉर्ड आगे क्योंकि इससे पहले नोवक जोकोविच और रोजर फेडरल दोनों के क yardım comin वह सबसे और झालनलों के वह जीते हुदल तो पीज़न अपना के आप Refal अडाल के पास कस्वड्स ग्रेंड हो गई यहानीं stream जीति freakin Eng नडाल अब जो हैं वो सबसे जादा Grand Slam सिंगल टाइटल में जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं, दूसरा यहां पे French Open की बात करते हैं, French Open 1891 में इसको शुरू किया गया था, यह आपका मई और जून के महिने में होना है, या होता है, इस साल का अभी तक नहीं सबसे इंपॉर्टेट गयात है, विनर 2021 के मैं सिंगल की नौवाक जोकोविच है, रनर आप जो हैं वो स्टीफएनॉस स्टीफनोस टिसमी meilleur नाम है जो आपका भी निकल गया है, वो में सिंगल में विजयता जो है, वह बार्बरा वार्बरा क्रेजिस्कोवा है, रनर आप की अनास्तासिया पावलू चैकोवा यह फ्रेंच ओपन से रिलेटेड विवल्डन ओपन और सबसे इंपोर्टेंट आपका यहां पर विवल्डन ओपन आपका इंग्लेंड से इंग्लेंड से रिलेटेड है सबसे पहले शुरू भी देखी यही हुए 1877 में इसको शुरू किया जो खेला जा रहे है वो फ्रेंच का जो है वह आपका क्ले कोट पर खेला जाता है विवल्डन 1877 सर्फेस आपका ग्रास कोट है विना 2020-21 में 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 मेंस के जो विजेता थे वह नोवक जो को वीच हुए थे 2021 में रणर आप आपके मेटव बैरेटी नी वौन सिंगल्स में एशले बाटी और रनर अब जो है वो कैरोलीना कैरोलीना प्लिसकोवा तो आप यहां पे देखो एशले बाटी जो है वो आपकी इसका उस्ट्रेलियन ओपन इस साल का जो है वो जीत चुकी थी तो इसी के बाद उन्होंने का था कि अम मैं रिटायर हो रही हूं और 2021 का भी जो से लास्ट में रहें इसका हाड मैं महड़ोट है ओस्ट्रेलिया की तरह ठीक है वेनर यां पे डेनियल मैडवेड रनर वा्क जोकोविच रहे हैं रहे हैंSpam तो हमको वेबल्डन कप सारे के सारे यह टैनिस टूरनमेंट चार ही 2021 के लर्ण करने जिसमें आपके दोसर इकिस में चार बनामेंट हो चुके हैं 2022 में हुए हैं तो यह तोटल आपके पांश तूर्नमेंट इंक्ल्यूड करी रहे हैं आप सारे प्लेयोस उनके नाम याद रखेगा मैं आपको क्वेश्चन के फॉर्म में प्लेयोस की जो कंट्री है वह आपकी यहां पर बता दूंगी अब हम बात करते थोड़ा भारत की तरफ से कोई गया है के टैनिस टूर्णामेंट में आसता कि तो यह सानिया मिर्जा ने अ में इन्होंने 2009-2012 और 2014 जो है वो भी यहां पर जीता हुगा है तो आप याद रखेए कि छे बार जीत्तों की जुकी है इंडिवीजूली एक बार भी नहीं जीता है लेकिन वोमेंस डबल में और मिक्स्ट डबल में इन्होंने जीता है मिक्स्ट में मतलब वेना मेल और फी और इनके साथ खेले थे ना एक बार तो यह उससे डबल में जैसे सानिया मिर्जा के साथ कोई और किसी कंट्री की वोमें प्लेयर जो होने वाली है तो ऐसे करके सानिया मिर्जा ने अपने 6 ग्रैंड स्लैंस जीते हैं और उसके बाद 2003 में उनका जो करियर शुरू हुआ था सानिया मिर्जा जो है वो आपकी ट्रैंस टूर्नमेंट नहीं खेलती है तो एक बार इसको लॉन कर लीजएगा आपको इसकी पीडिया जो है वो टीएस अड़ा के उपर भी मिल जाएगी और आपके जो ग्रैंड स्लैंस आप से पूछे जाएंगे तो अभी सिफ इतना ही ल आपका शुरू हो चुका है तो जैसी कोई टैनिस टूर्नमेंट फिर से नया आता है मैं फिर से अपडेट करके आपकी वीडियो बना दूंगी ठीक है तैंक यू सो मच टू वे वेद मी तैंक यू सो मच बाए बाए